Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं stocks for 13th June 2023। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, ठीक है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। HDFC bank की बात करें तो HDFC bank में अगर आप देखेंगे जो कल लेवल गिवन थे वही लेवल आज है, है ना। क्यों? क्योंकि उसी में ये दिन भर मूवमेंट देता रहा। अगर बात करूँ 9:15 की कैंडल, तो जहाँ हमने रेजिस्टेंस की बात की थी कि इसके ऊपर निकलेगा तो हम बाय करेंगे, वहीं रेजिस्टेंस फेस किया और रेड कैंडल बना ली, तो हमारी यहाँ एंट्री बनी नहीं। बट हाँ, रिस्की ट्रेडर हमने पहले भी बात की है कि हाँ यार आप रेजिस्टेंस पे सेल कर सकते हो अगर वहाँ रेजिस्टेंस फेस करें तो, ठीक है। 9:15 की कैंडल है, हमने, हम जो लेवल गिवन थे उनके ऊपर नहीं गया तो इसे कंसिडर नहीं करेंगे। बट हाँ, उसके बाद फॉल हुआ, उन हमारे सपोर्ट तक आया, इवन सपोर्ट पर आकर लास्ट 3:15 की कैंडल ने जस्ट नीचे आके क्लोजिंग दी है ना। वैसे, अ, मैंने लेवल 1600 दिया था, बट 1690 का लेवल था, है ना। अब बात करें कल के लिए क्या है, आज यहाँ कोई ट्रेड नहीं हमारा एग्जीक्यूट हुआ, नहीं बना, ठीक है। अब कल के लिए अगर कल ये नीचे ही ओपन होता है तो फर्स्ट कैंडल में ही यहाँ रेजिस्टेंस फेस करेगा एंड फिर फॉल स्टार्ट होगा, ठीक है। और अगर ऊपर गैप अप ओपन होता है तो यहाँ सपोर्ट ले सकता है और सपोर्ट लेकर फिर ऊपर यहाँ तक की जर्नी स्टार्ट कर सकता है इसी रेंज में, है ना। बट जब तक इस रेंज को ब्रेकआउट नहीं देगा तब तक हम ट्रेड नहीं करेंगे, है ना। ये सारे कैंडल 15 मिनट की, तो अगर ये 1600 के नीचे निकलता है तो हम सेल करेंगे for the target of 1590, first target रहेगा हमारा, एंड सेकंड टारगेट 1580। ये दो टारगेट हमारे डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहेंगे। 1605 का एसएल रहेगा। जब तक हमें, अ, दो कैंडल यानी 15 मिनट की एक कैंडल क्लोज हो, सेकंड कैंडल हम देखेंगे, उसके बाद हम थर्ड कैंडल में एंट्री लेंगे, ठीक है। सो, अ, अगर बाइंग की बात करें, एक बाइंग सेटअप तो यहाँ बनेगा। अगर आप थोड़ा रिस्क लेना चाहें तो यहाँ पर अगर कंसोलिडेट करें तो जो भी मान लो, अ, 3-4 कैंडल यहाँ कंसोलिडेट करनी है ना सपोर्ट पे, तो जो भी उनका लो है, ठीक है, उस लो को आप एसएल लेके, अ, बाय कर सकते हो फॉर this target, ठीक है, यहाँ तक। बट यहाँ पर आते ही बुक कर लेना, है ना। मेन बाइंग जो करेंगे हम वो इसके ऊपर करेंगे, ठीक है। ये रिस्की के लिए है। नॉर्मल अगर हम बात करें तो नॉर्मल अगर इसके ऊपर दो कैंडल सर्वाइव करती हैं और तीसरी कैंडल उनके हाई को ब्रेक करती है तो हम एंट्री करेंगे, है ना। एंड, uh, टारगेट क्या रहेगा, 1616 के ऊपर बाय करेंगे for the target of 1626, 1641, ठीक है। एसएल क्या लेके चलेंगे, 1609 का आपका एसएल रहेगा फॉर HDFC bank. अब भी क्या है, साइडवे, uh, मार्केट में चल रहा है, थोड़ी नेगेटिविटी आज दिखाई है बट लेवल नहीं ब्रेक किया है ना। सो कल देखते हैं, कल मोस्ट प्रोबेबली लेवल ब्रेक हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एक्सिस बैंक की। अब एक्सिस बैंक में अगर मैं बात करूँ, सो, uh, आज अगर हम बात करें, सो That is our nine fifteen candle, है ना, सॉरी ये वाली। उसके बाद नीचे गई एक कैंडल, यहाँ क्लोजिंग दी, बट उस नेक्स्ट कैंडल जो जनरली डिस्कशन का पार्ट रहता है कि हाँ यार नेक्स्ट कैंडल ज़रूर देखना है, नेक्स्ट कैंडल वापस ऊपर आ गई, मतलब जो ब्रेकडाउन हुआ था वो फेक था, है ना। यहाँ पर हमारी एंट्री नहीं बनी। कुछ लोग क्या होता है कि फर्स्ट कैंडल जब ब्रेकडाउन देती है तभी एंट्री कर लेते हैं। मैं उसके रिकमेंडेशन में नहीं हूँ। मेरा क्या है कि हाँ फर्स्ट कैंडल नीचे क्लोज हो, सेकंड कैंडल ज़रूर देखनी है कि हाँ यार वो ऊपर जा रही है नीचे जा रही है ना। तो यहाँ ये एक बुलिश, दोनों कैंडल मिलके एक बुलिश सिनेरियो आपको दिखाएंगे ना। बट हाँ उसके बाद दिन भर मार्केट हमारी उसी रेंज में रहा, कोई एंट्री नहीं मिली। सो कल के लिए सेम लेवल है, 981 के ऊपर सर्वाइव करता है तो हम बाय करेंगे for the target of 989 and 999, ठीक है। एसएल क्या लेके चलेंगे 974 का, एंड अगर 971 के नीचे सर्वाइव करता है तो हम सेल करेंगे for the target of 964 and 957। SL क्या लेके चलेंगे 975 का, ठीक है। जब तक सर्वाइवल नहीं तब तक कोई एंट्री नहीं होगी, है ना। So that's for Axis bank. Next बात कर लेते हैं रिलायंस की। रिलायंस, अच्छा हाँ, कल आप अगर सीपीआई डेटा की बात करें तो कल सीपीआई डेटा हमें देखने को मिलेगा, इंडिया का भी और यूएस का भी। यूएस का आएगा आपका थ्री सिक्स थर्टी के अराउंड, तो हो सकता है दो बजे के बाद एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिले, ठीक है, दो बजे के बाद, क्योंकि जब सीपीआई डेटा आएगा तब मार्केट, इंडियन मार्केट क्लोज हो जाएगा, तो वो पहले ही मूवमेंट दे देगा उसके जो भी एक्सपेक्टेशन है उसके रेस्पेक्ट में, ठीक है। अभी यहाँ बात करें तो कल मॉर्निंग के सिनेरियो के हिसाब से क्या है कि एक तो ये लेवल है जो इम्पोर्टेंट है, जहाँ ये दो तीन दिन से फंसा हुआ है। अगर 2507 के ऊपर सर्वाइव करता है तो 2530 first target and 2548 second target रहेगा। 2495 का हमारा एसएल रहेगा यहाँ पे। और अगर बात करें सेलिंग कब करनी है तो 2480 के नीचे सर्वाइव करता है तो हम सेल करेंगे for the target of 2464 and 2450, ठीक है। एसएल क्या रहेगा 2495 का रहेगा। अभी अगर लास्ट टू कैंडल को देखूं तो इनसाइड कैंडल बनी है 15 मिनट की, अगर टाइम फ्रेम में बात करें तो ये एक बुलिश सिनेरियो दिखा रहा है, ठीक है। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपन हो या यहाँ पर सर्वाइव करे, ठीक है, यहाँ पर थोड़ी देर कंसोलिडेट करे तो इस टारगेट के लिए आप प्ले कर सकते हो, जो रिस्की ट्रेडर है, सेफ ट्रेडर के लिए नहीं है ये, है ना। ओके, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट एसबीआई की। एसबीआई में बात करें, वही आज पूरा मार्केट साइडवे ही रहा है, बैंकिंग सेक्टर आपका रिलायंस, आपका TataMotors, ठीक है, तो पूरे दिन ये साइडवे ही रहा। तो सेम लेवल है, 584 के ऊपर बाय करेंगे, अगर यहाँ सर्वाइव करता है तो टारगेट हमारा 590, 596 का रहेगा, एसएल हमारा 580 का रहेगा, ठीक है।
अगर 577 के नीचे निकलता है, यहाँ सर्वाइव करता है डाउनवर्ड साइड, तो हम सेल कर सकते हैं for the target of 572 and 566, ठीक है। ये दो टारगेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में हम सेल कर सकते हैं। एसएल क्या रहेगा, 581 का रहेगा, ठीक है। एस बी आई की बात करें तो नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is our Tata motor. Tata motor में क्या सेटअप है, देखो ये गैप अप हुआ, लेवल के ऊपर था, बट फर्स्ट कैंडल नीचे आ गई, ठीक है, सेकेंड रेजिस्टेंस फेस किया, ठीक है, फिर उसी रेंज में दिन भर रहा। लास्ट में इसने कोशिश की है ऊपर जाने की, बट वहीं एक इवनिंग स्टार पैटर्न बना दिया 15 मिनट टाइम फ्रेम में। अच्छा ये वैलिड नहीं, लास्ट थ्री कैंडल में इवनिंग स्टार है, एज सच नहीं है, बट हाँ यहाँ तक के टारगेट के लिए आप प्ले कर सकते हो अगर इसके नीचे आपको मार्केट दिखे तो, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। वो भी रिस्की ट्रेडर, सेफ ट्रेडर की ज़रूरत नहीं है इसमें एंट्री लेने की। सेफ ट्रेडर के लिए क्या लेवल है, 566 के ऊपर सर्वाइव करे दो कैंडल 15 मिनट की, है ना, और थर्ड कैंडल उसके ऊपर जाए तो आप एंट्री लेना। 575 फर्स्ट टारगेट रहेगा, 580 आपका सेकंड टारगेट रहेगा डाउनवर्ड। और इसमें एसएल क्या लेंगे, 562 का आपका एसएल बनेगा, चार पॉइंट का एसएल है ना। 559 के नीचे हम सेल करेंगे for the target of 552 and 546, ठीक है। एसएल क्या लेके चलेंगे, 563 का एसएल यहाँ हमारा सेलिंग साइड बनेगा इन TataMotors. अगर हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट, तो अडानी ने एक मूवमेंट स्टार्ट किया है। मूवमेंट क्या, ये काफ़ी दिनों से अगर आपको याद है तो इसी रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। आज उस रेंज का ब्रेकआउट देख के इसने यहाँ पर क्लोजिंग दी, ठीक है। 2475 का लेवल था हमारा लास्ट, उसके ऊपर क्लोजिंग दी। अब अगर बात करें, देखो 2505 के ऊपर जाता है तो two four two five four zero का टारगेट हमें इजीली अचीव हो जाएगा, ठीक है। जो आज का हाई है उसके ऊपर जाता है तो 2540 का टारगेट हमें इजीली अचीव हो जाएगा। बट मेरा ये है कि अगर ये फेक ब्रेकआउट हुआ, ठीक है, तो आज की कैंडल ऊपर गई है तो कल की कैंडल नीचे आ सकती है। तो अगर कल की कैंडल नीचे आई तो आपको ये बड़ा वाला टारगेट ईजीली अचीव हो सकता है ना। तो थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर 2475 के नीचे ये आता है, थोड़ा सा भी इधर सर्वाइव करता है तो 2427 यानी 30 तक के टारगेट आपको ईजीली देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर फेक ब्रेकआउट सक्सेसफुल रहा तो नीचे और काफ़ी नीचे तक जाएगा, है ना। तो आ, ये बाइंग साइड और सेलिंग साइड के लिए 2427 हमारा first target and second target 2390, ठीक है। ये दो टारगेट हैं। सेलिंग साइड के लिए अगर हम बात करें 2505 का हमारा एसएल रहेगा and 2475 buying side के लिए एसएल रहेगा। अच्छा, ये सबसे अच्छा सिनेरियो बनेगा अगर ये ऊपर खुले और यहाँ नीचे की साइड है, ठीक है, सबसे अच्छा सिनेरियो फेक ब्रेकआउट का। और इसमें यानी आपकी पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी हायर साइड रहती हैं, 80% आपकी 90% पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं कि आप सक्सेसफुल रहेंगे ना। सो अगर ये सिनेरियो दिखे तो आप इसमें ट्रेड बिल्कुल ले, ले सकते हैं, है ना। बाकी आप अपना रिस्क टू रिवॉर्ड देख के चलिएगा। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। अगर क्लियर है तो please like share subscribe. Thank you.